एनआर कॉम्पिटिटिव क्लासेस में मैं हेमंत कुमार शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं लोकोक्ति एवं मुहावरा भाग तीन। भाग दो क्या है कि ऑटोमेटिक वीडियो सेव हो गया था तो कुछ लोकोक्तियाँ छूट गई हैं, तो उनको एक बार देख लीजिए, है ना। अंधों में काना राजा मतलब मूर्खों में कुछ पढ़ा लिखा व्यक्ति। अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता मतलब अकेला आदमी लाचार होता है। अज्जल गगरी झलकत जाए मतलब डींग हाँकना। आँख का अंधा नाम नयन सुख मतलब गुण के विरुद्ध नाम होना। आँख के अंधे गांठ के पूरे मतलब मूर्ख धनवान होना। आग लगनते झोंपड़ा जो निकले सो लाभ मतलब नुकसान होते होते कुछ बच जाए। आगे नाथ न पीछे पगहा मतलब किसी तरह की जिम्मेदारी का न होना। आम के आम गुठलियों के दाम मतलब अधिक लाभ। ओखली में सिर दिया तो मूसल से क्या डर मतलब काम करने पर उतारू होना। ऊंचे दुकान फीके भगवान मतलब केवल बाह्य प्रदर्शन। एक पन दो काज मतलब एक काम से दूसरा काम हो जाना। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली मतलब उच्च और साधारण की तुलना कैसी। घर का जोगी जोगड़ा आन गाम का सिद्ध मतलब निकट का गुणी व्यक्ति कम सम्मान पाता है पर दूर का ज़्यादा। अगला है चिराग तले अंधेरा मतलब अपनी बुराई नहीं दिखाई देना। अगला है जिन ढूंढा तिन पाइयाँ गहरे पानी पेट मतलब परिश्रम का फल अवश्य मिलता है। नाच न जाने आंगन टेढ़ा, काम न जानना और बहाना बनाना। न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी, न कारण होगा न कार्य होगा। होर होनहार बिरमान के हो चिकने पात मतलब होनहार के लक्षण पहले से ही दिखाई दे जाते हैं। दोस्तों, मैंने इन तीनों वीडियो में लोकोक्ति और मुहावरे के जितने महत्वपूर्ण पॉइंट थे वो कंप्लीट कर लिए हैं। आप अब वीडियो देखते रहा करो नियमित तौर पर। अगर वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर किया करो, है ना। एक बार मुहावरे और लोकोक्तियों की परिभाषा और देख लो। मुहावरे की परिभाषा क्या होती है? बोले ऐसा वाक्यांश जो सामान्य अर्थ का बोध न कराकर किसी विलक्षण अर्थ को प्रतीत कराए मुहावरा कहलाता है। मुहावरा अरबी भाषा का शब्द है और मुहावरे का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? रूढ़ वाक्यांश। देखो, अरबी भाषा का मुहावर शब्द हिंदी में मुहावरा हो गया, उर्दू वाले मुहावरा बोलते हैं। इसका अर्थ अभ्यास बातचीत है। हिंदी में मुहावरा एक पारिभाषिक शब्द बन गया है। कुछ लोग मुहावरा रोजमर्रा या वाग्धारा भी कहते हैं। अब लोकोक्ति की परिभाषा देख लो। बोले लोकोक्ति के पीछे कोई कहानी या घटना होती है, उससे निकली बात बाद में लोगों की जुबान पर जब चल निकलती है तब लोकोक्ति हो जाती है। क्लियर है दोस्तों? वीडियो मैंने तीनों डाल दिए हैं भाग, आप देख लेना और अगर आपको अच्छे लगे तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।